हेलो, माइने में शितिश श्रीरवास्तो और इस वीडियो व्लोग में मुझे किसी व्यक्ती ने, एक लड़की ने वाटसेप मेसेज किया था तो मैं उस वाटसेप मेसेज का जवाब देने जा रहा हूँ and she asked some very valid questions जो किसी के भी मन में आएंगे और मैं normally directors की बात करता हूँ, actors की बात करता हूँ पर actresses के बारे में मैंने जादा कुछ जादा नहीं बोलाए एक वीडियो बनाया था वो भी किसी के insistence पर बनाया था किसी ने मुझे बोला था कि एक वीडियो बना दो थो मैंने बना दिया था पर पहले question पढ़ लेते हैं फिर मैं उसका जवाब देता हूँ पहला question है यू हव अलवेज मैंशन इन वीडियो आट socializing is most important so how can one socialize especially for girls because at the end most of the people turn the conversation towards having sex and all so what is the smart way out okay so the thing is की जो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो मेरे personal experiences पे है और एक conversation के उपर based है जो मेरा एक actress के साथ हुआ था और वो actress से बहुत अच्छी दोस्ती थी और हम लोग बहुत time साथ में बिताते थे मतलब as a friend और उन्होंने काफी 15 साल फिल्मों में काम किया था बहुत बड़ी बड़ी फिल्में कहीं थी बहुत बड़े बड़े डिरेक्टर के साथ प्रोड्यूसर के साथ काम किया हुआ था तो मैं अकसर उनसे बाते करता था तो she used to tell me her experiences and how she deals with all these kind of things तो socializing का सबसे बड़ा जो लड़कियों के लिए problem है वो मैं पहले भी वीडियों में बता चुका हूँ वो यह है कि अगे जैसा कि इसमें लिखाई हुआ यह conversation हमेशा sex की तरफ ही जाता है और मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि दुनिया का यह भी सब conversation जो उस लड़की के साथ हुआ था उस पर based है जो भी मैं advices देने वाला हूँ तो वो यह है कि दुनिया के जितने भी मर्द होते हैं वो हमेशा sex के बारे में सोचते हैं So this is one truth that you cannot deny You are not going to meet people there who are not thinking about sex वहाँ पर वैसे लोग मिलेंगे ही मिलेंगे जो sex के बारे में सोचते हैं This is the truth of the life that you cannot change Every man thinks the same way So आप अगर उसको बदलना चाहते हो अगर आप ऐसा सोचते हो कि आप ऐसी कही जगे पर जाओ जहां पर लोग आपको sexually ना देखें या sex की तरह तरफ ना बात करें तो आप बहुत बड़ी गलत फेहमी में हो वहाँ ऐसा कुछ नहीं होने वाला The world works this way तो उसको change करना बहुत मुश्किल है आप नहीं कर सकते हैं तो चेंज करने के सोचो भी मत So socialize करने का जो best तरीका है जो मुझे बताया गया था और जिस पर मैं agree भी करता हूं वो यह था कि उस लड़की के जो method था वो था bitch method So she used to call herself a bitch और वो कहती थी कि मैं हमेशा एक bitch की तरह behave करती हूं So basically I pretend that I am going to sleep with that guy But I won't So basically funda कहा है कि आपको लोगों से बाद भी करनी है अगर उनकी यह thinking है कि वो आप क्या sex करना चाहते तो उनकी thinking है आप क्या कर सकते हो उसके लिए आप उसमें ना बढ़ावा दो ना उसको काटने की कोशिच करों अगर आप उसे बढ़ावा देने की कोशिच करों और और जीदा बढ़ने लगेंगे तो आप उनको उतनी hint दो जितनी की जरुरत है और समय आने पर काट दो तो इसके लिए आपका जो mental strength है वो बहुत strong होना चाहिए या आपको पता है कि कब चीजों को रोखना है लाइक एक बंदा आपसे बात कर रहा है, बात कर रहा है, आपको कॉफी पे ले आता है या खाना खिलाने के लिए लिए पॉप टेट्स में लेके जाता है आपके जांग पे हाद रख देता है, या कंदे पे हाद रख देता है तो पलट के उसको थपड भी मारो, या हाथ उठा के किनारे कर दो तो वो लेविल भी होना चाहिए, कि आपको पता होना चाहिए, किस लेविल पे जाके मेरे चीजों को रोखना है तो वो उस लड़की ने सीखा था throughout her life कि मेरे को किस तरह लोगों को उनके advances रोखने हैं और कहां पर उनसे काम भी निकलवाना है तो आप totally इन advances को ignore भी नहीं कर सकते और बहुत साथी लड़की तो ऐसी हैं जो अपनी इस खुबसूरती का अपने sexuality का फायदा भी उठाती हैं और उसमें कुछ भी गलत नहीं है वो करना ही चाहिए अगर आप खुबसूरत हो लड़के आपके पीचे भागते हैं तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है इस्तमाल करो उनका अगर यह अमबानी का बेटा सोचता है तो वो कभी मुकेश अमबानी नहीं बन भादा वो सोचता नहीं पापा मैं तो अपने तेलेंट के दम पे जाओंगा मुझे आपका अंपायर नहीं चाहिए मैं बेसिक से स्टार्ट करूंगा अगर आपको एक उपर्चुनिटी मिल लाइए तो उस उपर्चुनिटी को अवेल करो उस उपर्चुनिटी का फाइदा उठाओ पजाया इसके कि अपने उस इगो में कि नहीं मैं तो अपने से करूँगा चीजें नहीं आपके पास जो आपकी powers हैं उनका इस्तमाल करो तो socialize करने का बेस्ट तरीका यह है talk to as many people as possible जो कि लड़कों के लिए भी applicable है message to as many people as possible when you see sexual advances just be very अपने कान खड़े कर लो कि अब मुझे इससे कैसे deal करना है और deal करने का तरीका यही है कि अगर वो आपके लिए कुछ ऐसी thinking रखता है या flood करने कुशिश कर रहा है तो करने दो क्या फरक पड़ता है जब तक physical advances नहीं करता है तब तक उसको करने दो जैसे वो physical advances करता है तो उसको काटना शुरू करो और काटो भी इस तरह से कि relation ना खराब हो तो कि वो सब लोग करेंगे वहाँ पर मतलब मैं बड़ी बड़ी फिल्मों की shoot पर गया हूँ हर जगे गया हूँ बड़े-बड़े director's actresses साथ फिलर्ट करते रहते हैं और ऐसा नहीं कि actresses नहीं करती है यह one way street नहीं है बहुत सारी actresses मैंने देखी जो डिरेक्टर साथ इसको निगेट करने के बजाए उसके solution तुलो कि मैं किस तरह लोगों से deal करूं कि मैं उनका इस्तमाल कर सकूंँ बेसिकली घूम फिर के आपको लोगों का इस्तमाल ही करना है अगर आप वो लोगों का इस्तमाल करना है तो बहुत हार्श वर्ड आपको लगेगा सुनने में बेसिकली अगर मैं उसको इस तरह से बोलू कि आपको human behavior समझना है और humans को humans से interact करना है और उसके तुरूब काम लेना है आपको तो आपको शायद बेटल लगेगा बट एक्टली घूम फिर के फंडा वही है उसको मैं crude way में बोलू या mild way में मतलब उसका वही निकल के आता है कि आपको दूसरों का इस्तमाल करना है and there is nothing wrong with that आपको सुनने में बहुत खराब लगती है जो सुनने में बहुत खराब लगती है पर actually जब आप उसे करते हो तो वह सही होती है जैसे कि मतलब बहुत difference होता है करने में और सुनने में आपको अच्छा लगता है बिकारी को भी खाना खिलादो मेरे आपको घर के पीचे चक्कल लगाने लगेगा and then you will think here मैंने तो पढ़ा था कि अगर विकारी की मदद करको तुम्हाइसा अच्छा होगा कुछ नहीं होता इसा अच्छा तो ऐसी बहुत सारी चीजें जो सुनने में बहुत अच्छी लगती है और actually वैस सुनने में जो चीजें बहुत ही इंप्रैक्टिकल लगती है रियल लाइफ में प्रैक्टिकल होती है ज़रूरी नहीं है सारी चीजे एथिक्स और मॉरल्स के हिसाब सही चली और चले और चलाया जाए उनको आपको कहीं नकिन बिलियंस भी अपना दिमाग लगाना पड़त और सारी चीजिए एक रूल पर नहीं चलती है कि आप सोचोगी मैं बहुत हाडवर कर रहू हूँ मैं बहुत यह हूँ मैं बहुत भरे बड़े मुंबई में हैं जो हाडवर करते हैं तैलेंटेड हैं सब कुछ है आर्टिस्ट हैं आप उठा के देख लो इंडिन आइडिल तक इतने सारे शोज वो रियाल्टी शोज कर चुका है जिसमें बहुत तलेंटेड लोग सामने से उसके आए उसके आए उनसे अधा तलेंटेड हमें से कौन है और क्या कभी उनको किसी कास्ट किया है किसी नहीं सिर्फ रेमो डिसुजा है जो कास्ट करता रहता है एक दो क्या है कि मतलब मुझे इस इस माई लेमिट और उसके ब्योंड मैं सामने लो थपड़े मार दूंगे कोई कुछ नहीं विकार सकता है तुमारा लड़कियां मुंबई में खुद वॉलेंटियर करती हैं कई वार जिसके वजह से सारे कास्टिंग काउच होता है तो कास्टिं बहुत सब्सक्राइब जानते हり जह से बाट करते हैं तो बैसिकली रसिप κरण है आप घैसा है सामने से बात करेंगा अगर आप इंडिकेशन दोगे तो वह उसी तरह से आगे बढ़ने कोशिश करेगा पहली मुलाकात में आप उसे डीसेंड तरीके से इंटलेक्चुल इंटलिंट बाते करेंगे तो उससे आपकी रिस्पेट करेगा तो यह गलत फहमी है कि सारे कॉंवर्सेशन सेक्स की तरफ जाते हैं को अगर आपको नहीं देखता है वह उससे आपसे बात नहीं करता है तो या तो आपको खुबसूरत नहीं समझता है या फिर आपने वह इंट्रेस्टेट नहीं है किसी और वज़े से या फिर वह बहुत दरह कमिटेट अपनी गल्फेंड को लेके कोई भी यह हो सकते हैं वनना लड़का लड़की की तरफ ऐसे ही देखता है और यह जीन्स है इसमें वह कुछ कर नहीं सकता है तो उसी तरह वह करता है क्या करेंगा उसके लिए और नॉट फॉम्परमाइश की अपने फिर्स ब्रेक के लिए और बेसिकली एक बहुत कॉमन चीज जो मुंबई मैंने बहुत सरह देखी है और यह देखी है जो मैं बता भी चुको हूं बहुत सरह व्लोक्स में वह यह कि रिच जो बच्चे जिनके पाँ ज्यादा पैसे होते हैं उनके लिए इजी एकसे होता है अब आप खुद सोचो कि अनुषकर शर्मा के पापा अमीर थे विती सिरन के पापा भी अमीर थे अगर उनको मुंबई जाके स्ट्रगल करना है तो वो कुछ नहीं कहेंगे वो कहेंगे ब जाती है जब आपके पैसे होते हैं तो आप बहुत साही जगह पर रजिस्टर कर सकते हो जहां पर नौर्मल आद्मी नहीं कर सकता लाइक किसी लड़की को अगर मॉडल बनना है तो आपको क्या मॉडलिंग जैसी में आपको मॉडल बना देंगे कितनी भी खूबसूरत हो क् आपको मॉडलिंग की फीशी बहुत जादा होती है आपको उनसे लेनी है तो आपको बहुत पैसे खर्च करना पड़ेगा तो किसी भी मॉडलिंग है आप जाओगे तीन चाल लाग रुपे आपको देने पड़ेंगे तब जाके आप रजिस्टर होगे तीन मैंत की और जहों पर भीजी जाती है वह मॉडलिंग तो करते ही है और जो फैशन सोज होते हैं उनको हाइर भी करे आता है कपलों के लिए पर उसके अलावा उनकी जैसे एड़ फिल्म होती है तो उसके लिए उनको जबूरी नहीं कि एक्टर हाइर करना पड़ेगा अगर एगर करते हैं किसी खुबसूरत लड़की को या किस खुबसूरत लड़के को हायर करें उस पोजिशन के तो मॉडलिंग एंसी को कॉंटेट करते हैं तो मॉडलिंग एंसी उनको प्रोफाइल्स प्रोवाइड करते हैं उसमें से वो सलेक्ट होते हैं तो इन दोनों का करियर भी व वही complexity है कि South में South की लोगों को वो लोग काम नहीं देते हैं पर North Indian क्योंकि गोरे होते हैं तो उनको ज़्यादा काम मिलता है और इस पर कई actors ने वहाँ पर अपत्ती उठाई भी है कि North South India में South की लड़किया उनको काम कम मिलता है और ये तमन्ना इन जैसी जो खुब्सूरर लड़किया है जिनको एक टेल्गू तमिल बोलनी भी नहीं आती है इनको बहुत सारा काम मिलता है यह भी प्रॉब्लम्स है अब उसकी बात नहीं कर रहे हैं तो इनका मुझे लगता नहीं है इनको ब्रेक के लिए किसी की साथ सोना पड़ा है इनक अगर लड़की चाहती है तो ही वह सोती है वनना ऐसा कुछ भी नहीं है आप वहां सेफली जाओ आपका टैलेंट अच्छा है आप देखने मच्छों अपना अच्छे से कैरी करते हो आप खुब्सूरत बनके जाते हो आपको एक्टिंग भी आती है तो आपको काम मिले गई और अगर आप रिच हो तो आपको जल्दी काम मिल जाएगा आप रिच नहीं हो तो आपको शायद कभी भी काम ना मिले तो वह सब चीजे भी है आपको पार्टी में जाना पड़ता है लोगों से मिलना पड़ता है सोचलाइज करना पड़ता है सोचलाइज करना पड़ता है के ही है कि आपको लोगों से मिलना पढ़ेगा इसके तो तो वह आपkो बात करनी पढ़ेगी प्रदूसर पाइप यह ही और विए फॅल。」 तो वो उस चीज को किनारे कर देते हैं, फिर वो आपके टैलेंट को एक्स्प्लोर करने लगते हैं, तो पहला इंटेंशन 15 में अटके लिए आदमी का वह ही रहता है, गंदी सोच, और उसके बाद वो आपका टैलेंट देखने लगते हैं, तो अब आप किस चीज को ऊपर करत हैं, अगर आपने अच्छा टैलेंट दिखा दिया, तो मेरे खाल से बाकी चीजों को पीछे करके सिर्फ आपके टैलेंट पर जान देंगे, तो तीसरा कॉश्चन देखते हैं, हाव मच टैलेंट मैटर्स और हाव मच सोचलाइजिजिंग मैटर्स मोर देन योर टैलेंट, जो कि आप जितने लोगों को टीवी पे देखते हो, या फिल्मों में देखते हो, उससे पचास हजार गुना लोग मुंबई में स्ट्रगल कर रहे हैं, जो बहुत ही टैलेंटेट हैं, आपको इतने सारे लोग दिखेंगे, जो बहुत टैलेंटेट हैं, खुबसूरत हैं, मैं ऐसे बहुत सरे एक्रिसें जो जानता हूं, जो थेटर करते हैं, जो टीवी करते हैं, जो चोटेटर रोल मिलते हैं, when you meet them, you come to know that उनको 10-12 साल का थेटर एक्स्पिरियंस है, बचपन से थेटर कर रहे हैं, इप्ता से जुड़े हुए हैं, और एक्टिंग सब अच्छे स यह मतलब घर पे लोगों को बुला लिया, house party कर रहे हैं, घर पे लोगों को बुला के दारू पी रहे हैं, यह कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, that is the most stupid kind of socializing that you can do, आप अपना पैसा भी waste करते हो, time भी waste करते हो, दारू भी waste करते हो, और कुछ निकल के नहीं आता, socializing मतलब आब बा यही फ्रेंड्स आते थे, उनके साथ मैं बैट जाता था, नायना वस इन इस illusion कि मैं socialize कर रहा हूं लोगों के साथ, पर वो तो मेरी field के हैं भी नहीं, वो तो मेरे महले के लोग थे, जिनके साथ मैं socialize कर रहा था, उनके साथ मैं socialize करके क्या फायदा होगा, और इसी में में लगता है कि मैंने बहुत अच्छा किताब में पढ़ाता कि अगर आप वो socialize करना है तो बेस तरीका यही कि आप कुछ पैसा सेफ करिए, और किसी ना किसी को हर हफते दो लोगों को कॉफी बिलाने के लिए, या फिज खाना खिलाने के लिए, लंच करने के लिए, उनके और मैं चीज बताता हूं जो बड़ी problem होती है कि अगर किसी लड़के को आपने पूछा कि मेरे को कॉफी पी नी तुम्हाँ साथ चलो हम लोगों लंच करने चलते हैं, तो पहले तो वो एक मन में बना लेगा कि लड़की मेरे फिदा हो गई, अपने से बना लेगा, अपने लड़की और वैसा नहीं सोचती है, वो एकसपट कर रही हैं कि उन्हें सोचना चाहिए, तो वो फिर बैकबिचिंग करने लगते हैं, और फिर गंदी-गंदी बाते करने लगते हैं, मतलब कि लड़की ऐसी है, लड़की किसी के साथ भी सोती है, तो ऐसा बहुत चानने वा कना मिताब बच्चने के बारे मोलतते हैं की वो इसक साथ जा decis canians लेए घर में इस Mỹ बाते लूग को बोलते से कोई सेन्स नहीं और पता नहीं बस बोलना है कि निगेटिविटी है निगेटिविटी मार्केट में बहुत जादा है लोग जो सक्सेस्फुल होते हैं उनको उनकी जो पर्फेक्ट लाइफ होती है उसको बिल्कुल भी डाइजस्स नहीं कर पाते हैं अभी भी मैं देखता हूं से अनुष्का शर्मा व विरा सब लोग आराम से बैठे हैं कि अच्छी बहू है कि अच्छी पत्नी है अभी शेक बच्चन भी अच्छे से अपना बाब आपकी इज़त करने और अच्छा लड़का है सब कुछ है तो आप वह विश्यास नहीं करना चाहते हैं उसमें कुछ इंट्रेस्टिंग नहीं है कि इ जो मेरे सामने अच्छी एक्रस बन गें उनके बारे में इतना गंदा गंदा बोल जाता था पर वह फरक है नहीं बड़ता एक टाइम आता है जब आपको इनिशल लेवल पर आपको चाहद किडिसिजम का फरक पढ़ना बंद हो जाएगा और जिस दिन वह टाइम आया और व वह जब लेवल आता है when you come to terms with yourself then you become more successful तो लेवल अचीव करना बहुत ज़रूरी है जब आप जब आपको इन सब चीव से फरक पढ़ना बंद हो जाता है कि लोग आपके बारे में क्या सोचेंगा यू जब आपके पास एक गोल है कि मुझे अक्रस बनना है मुझे successful होना है and and then you do everything not everything मतलब यह नहीं करना है पर I do everything within your talent within your hard work to achieve to go there I cannot assure you कि किसी आप सोई नहीं है ऐसा किया वैसा नहीं किया because her story is unbelievable कि coffee shop में किसी ने उसको लेखा और उसको कास्ट कर लिया and I don't believe or and she said in a interview कि जब वो मुंबई आई साल भर मुझे काम मिलने लगा और उसके बाद उसे south की बहुत बड़े star के साथ film मिल गई that is unbelievable वो बिलीवेबल नहीं है और उसे gangster मिल गई महिश बड़ की फिल्म सारी चीज अन्बिलीवेबल टाइप की विश्वास नहीं होता पर हो भी सकता है वर्ट प्लेश नौट रटेन रूल और ऐसा होता ही है अगर ऐसा हुआ है तो ऐसा ही होगा वो सकता है उसकी चिसमत अच्छी यह उसको चीजें मिल गई हूं लग बहुत बढ़ा फैक्टर है मुंबई में तो ऐसा नहीं के सबता है तो जब दस्ती उसके वारे में आपको कुछ नहीं पता है तो आपको ऊसको लगता है कि बहुत लोग के सास होई ऐसा हो सबता है कि उसके सिर्फ टैलेंट अक्छा कोई एक चीज देखी हो किसी बंदे उसके अंदर उसको कास्ट कर लिया हूँ, you never know how things happen in Mumbai, so कुछ लोगा लग भी है, अब हजारों फोटो आदिछ चोपला के पास गई होंगी, उसमें से अनुश्का शर्मा को select किया, होसकता कुछ resources भी हों, जो कि मैंने कहीं सुना था, मुझा अगें पता नहीं है, पर मैंने सु rumors हैं, rumors इतने जादा हैं वहाँ पर कि you cannot differentiate between the truth and the false, तो वहाँ आप जिसके पास भी जाओगे, आप चाय की गुंटी पर खड़े होगे, आप सुक्टे की दुकान पर खड़े होगे, सब लोग गपे ही मार रहे होते हों, इनी सब चीज़ों में बात कर रहे होते हों, सब अप is beautiful but not a very good actor and she gets into the good books of the casting director of the producer, will she get the role and will she be able to sustain that, yes, कैसीना कैफ, one of the biggest example, if she is beautiful but not a very good actor, she gets into the good books of the casting director of the producer, will she get the role, of course she is going to get the role, अन्या पांडे को कैसे मिला काम, क्योंकि उसके पापा connected है अच्छे से, तो connections matter more than everything else, आपके connections क्या हैं, उससे आपके acting का और even आप खुबसूरत भी नही हैं, तो doesn't matter, प्रतीक बबबर को अभी तक काम मिला है, उसको acting भी नहीं आती, उसे कुछ भी नहीं आता है, वो सेट पर बत्तमीजी भी करता है, कई बाद सेट से भाग जाता है, बहुत ही unprofessional है, बहुत कहानिया है मुंबई में उसके बारे में, फिर भी उसको काम मिला है, क्यों चो कि विसमिता पाडिल का बेटा है, और आमिर खान उसको promote करता है, help करता है कि या, चलो उसकी बंबी नहीं है, तो मैं उसको help करता हूं करके, तो बहुत सारे ऐसे actors हैं, जिनको सिर्फ connections के basis पर काम मिलता है, इवन सुशान सीन राजपूर जिनकी death हो गई है, वो भी एक टाइम में casting directors की आसपास टहला करते थे, उनके officers के बाहर घूमा करते थे, शुट्टा मार मार के उतना पुरा होट जला लिये थे, उसने मतलब पीछे पर बलगे, मुकेश शाबला दे बहुत ची दोस्ती है उनकी, और मुकेश शाबला नहीं उनको PK दिलाई थी, PK में ज पर उनके कुछ casting director जानने वाले थे, तो उन्होंने उनसे phone किया और उनको कुछ acting assignments मिले लगे और अब वो acting करने लगे, तो वो सब contact के basis पर हुआ है, और जो कि पहला एड उन्होंने किया था, वो audition दिया था, वो अच्छा गया भी नहीं था, उनको भी पता है, वो casting वाले को चौथा नहीं, पाचवा question है, what are the different matters and ways to build connections for an outsider, there is no strict rule कि कैसे contacts build-up करेगा कोई भी outsider industry के अंदर, सिर्फ यही तरीका है कि आप जाओ, लोगों से मिलो, और contact बनाओ, it will happen over the time, it won't happen in a day, मतलब आप किसी दे 5-6-10 बार मिलते हो, तब जाके आपका connections अच्छे build-up होते हैं, तब वो आपको समझता है, और आप उसको समझते हो, तो एक बार में नहीं होगा, कि आप एक बार किसी casting director से मिले और चीज़ें हो गए, आपको बार-बार-बार-बार-बार मिलना पड़ेगा, ताकि एक familiar relation बने, और अगीन जैसा कि मैंने बता है, अगर आप Mumbai जा रहे हैं, और आप लोगों से मिलना चाहते हैं, देन, दो किताबे हैं, और एक किताब को तो मैं बार-बार-बार-बार मतलब आपको बताता रहता हूँ कि इस किताब को जरूर पढ़ी है, वो है How To Win Friends and Influence People by Dale Carnegie, और सेकेंड किताब है Talk To Strangers by Malcolm Galway, अगेन बता देता हूँ, Talk To Strangers by Malcolm Galway, ये कि किताब, जो दोनों किताबे जो हैं, ये इतनी must-read हैं, सेकेंड आप भले ही ना पढ़ें, पर फर्स्ट आप 25 बार पढ़ लें, और उसके बाद आप मुंबई जाते हैं, तो आप के लिए सोचलाइजिंग करना बहुत इसी हो जाएगा, आपको पता है लोगों से डील कैसे रट डालो उस किताब को, और उसके बाद मुंबई जाओ, कोई रोख नहीं पाएगा आपको, इवेन वारेन बफेट और जो वुल्फ ओ वाल स्ट्रीट का, जो में बंदा जिसके कहानी बेज है, नाम भूलिया मैं उसका, बट एनिवेज, तो जॉर्डन बेलफोर्ड, जो होते हैं, वो बेसिकली कमिशन लेते हैं, और आपको, जो होते हैं, वो बेसिकली कमिशन लेते हैं, जाहतर कास्टिंग कोडिनेटर के पास मत जाना, मैं एक पर ऐसे एक्सपेरिम्ट कर रहा था एक्टिंग में, तो सचनत लोगों उससे जाके मिलता हूं, करके तो मैं कास्टिंग कोडिनेटर जो होते हैं तो वह काम दिलाते हैं बीच होना पैसा खाते हैं तो आपको जैसे अगर कुछ काम मिला उसमें आपको एक लाग रुपर मिला है तो तीसार रुपर वह रखेंगे कश्टिंग कोडिनेटर को नमस्ते करना कभी उन से बातकरनी कीृफर नहीं है और कास्टिंग डिरउक्टर से मिलो और हमेशा शाइब सब्सक्रिक करता था बहुत बहुत कास्टिंग वेशा से चथा यहरकते करता था तोैवर never never ever गो इंसाइडर रूम विद एनी कास्टिंटर और विद एनीवन कभी भी बंद कमरे में जावी मत अगर जाना है तो कमरे खुले होने चाहिए वह सब चीज़ें ध्यान रखो कि कहां पर बैठ रहे हो वहां पर अकेले में किसी कास्टिंटर बोलता है कि मैं तुमसे अकेले मिल या किसी मेल फ्रेंड को लेके जाओ मेल फ्रेंड को नहीं तो फेमेल फ्रेंड को दो एट लेके जाओ अब रही है अगर देए है और आपको हैलप मिली है तो मुझे बताएए और मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए अगर आपको मेरे व्यूपॉइंट्स नहीं अच्छे लगे हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स से बताइए मैं उसको और भी जस्टिफाइ करने कोशिश करूँगा और मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लोग में, बाबाए